हेलो गाइस, मेरा नाम है यश। आज हम Static GK का एक हिस्सा पढ़ेंगे जिसका नाम है हेडक्वार्टर्स, मुख्यालय। इसकी स्थापना कब हुई थी और इसके चेयरमैन या हेड या प्रेसिडेंट, उनको अलग-अलग नाम से हर मुख्यालय में बोला जाता है। तो देखेंगे आज हम। इंग्लिश हिंदी दोनों में है लिखा हुआ है, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। शुरू करते हैं बिना देरी के। और मैं आपको ये भी बता दूं, ये हैंड रिटन नोट्स हैं। मैं चाहूँ तो टाइप करके वैसे मैं आपको प्रोवाइड करा सकता हूँ, लेकिन हैंड रिटन है, इससे आप खुद भी नोट्स बनाने के लिए आपको लगेगा कि अगर मैंने मेहनत की है नोट्स बनाने में तो आप भी बनाएंगे, या आप वीडियो देख के बनाएं, या आपको ये पीडीएफ भी मिल जाएंगे मेरे टेलीग्राम ग्रुप पे। इसका आपको मेरे यूट्यूब चैनल के अबाउट में जाके आपको उसमें लिंक मिल जाएगा। तो वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने जेनेवा के मुख्य जेनेवा मुख्यालय के जो भी उठाए हुए हैं मैंने हेडक्वार्टर्स, देखते हैं जेनेवा में, जेनेवा स्विट्ज़रलैंड में पड़ता है मुख्यालय। तो इसके जो भी हमारे संगठन हैं, जो भी संघ हैं, तो वो देखते हैं। सबसे पहले आता है अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन। इंग्लिश में लिखा है, मैं हिंदी में बोलता चलूँगा, आप इंग्लिश वाले जो भी हैं इंग्लिश में देखते चलेंगे, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन, इसकी स्थापना हुई थी 1919 में। इसके प्रमुख हेड हैं गाय राइडर। मैं आपको एक बात और बता दूं, ये जो भी हेड हैं उनके नाम थोड़े से अलग अटपटे टाइप के हैं, मतलब टफ हैं, कोई इंडियन तो है नहीं। ये तो नाम फिर भी सरल है, आगे बहुत बहुत टफ भी नाम है कुछ, तो आप इसको माइंड ना करें कि मैं प्रोनाउंसिएशन कैसे कर रहा हूँ, आप अपने हिसाब से देखते जाएं, बस आपको पता होना चाहिए कौन है। तो आप पढ़ते जाइए। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन स्थापना हुई थी 1919 में और इसके प्रमुख हैं गाई राइडर। दूसरे नंबर पे आता है विश्व मौसम विज्ञान संगठन। विश्व मौसम विज्ञान संगठन, इसकी स्थापना हुई थी 1950 या 1951। मैंने दो सन इसलिए लिखी हैं कि कहीं कहीं पे आपको 1950 मिलेगा, कहीं 1951 मिलेगा। इसके प्रमुख दो लोग हैं, हेड इसके दो लोग हैं, एक हैं गेरहार्ड एद्रियन और एक हैं पेटेरी तालस। तीसरे नंबर पे आते हैं विश्व व्यापार संगठन। विश्व व्यापार संगठन, इसकी स्थापना हुई थी 1995 में। 1995 में। इसके प्रमुख, इसके हेड कौन है? कोई नहीं है इसके हेड, ये पद रिक्त है, खाली है ये पद।
आगे आते हैं, अगला है संयुक्त राष्ट्र व्यापार एवं विकास सम्मेलन। संयुक्त राष्ट्र व्यापार एवं विकास सम्मेलन, इसकी स्थापना हुई थी 1964 में। इसके प्रमुख कौन है? इसके प्रमुख हैं मुखीशा कित्युई। मुकीशा कितुई। नेक्स्ट है विश्व स्वास्थ्य संगठन। विश्व स्वास्थ्य संगठन, इसकी स्थापना हुई थी 1948 में। 1948 में। इसके हेड प्रमुख कौन है? Tedros Adhanom. Tedros Adhanom. Next विश्व बौद्धिक संपदा। विश्व बौद्धिक संपदा, इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ सड़सठ में। इसके प्रमुख कौन है? Daren Tang. Daren Tang. Next Red Cross, ये रेड क्रॉस लिखा है इंग्लिश वाले, रेड क्रॉस, इसकी स्थापना हुई थी 1863 में। 1863। इसके फाउंडर, इसके हेड नहीं है, इसके फाउंडर याद रखिए कि इसके संस्थापक कौन है। इसके संस्थापक हैं हेनरी डुनेंट। हेनरी डुनेंट। ये जितने भी थे अभी तक, ये रेड क्रॉस तक, आपको बता दूं फिर से, ये रेड क्रॉस तक जितने भी अभी मैं पढ़ा चुका हूं हेडक्वार्टर्स, इनके सारे के मुख्यालय कहाँ पे है? जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। ये मैंने स्टार्टिंग में ही लिखा था। अब आएंगे दूसरे, अब सबके पर्टिकुलर लिखे हुए हैं, सबके अलग अलग हेडक्वार्टर्स लिखे हुए हैं। नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? लुसैने स्विट्जरलैंड में इसका मुख्यालय है। इसकी स्थापना हुई थी 1894 में। 1894 में। इसके प्रमुख कौन हैं? इसके प्रमुख हैं Thomas Bach. Thomas Bach. Next है इंटरपोल। इंटरपोल, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? लियोन फ्रांस। लियोन फ्रांस में। स्थापना हुई थी 1923 में। 1923 में इसकी स्थापना हुई थी। इसके प्रेसिडेंट कौन है? यहाँ पे प्रेसिडेंट चलता है, तो यहाँ के इसके प्रेसिडेंट हैं है किम जोंग यांग। नाम जानते होंगे आप, कोरिया का ये किम जोंग यांग। नेक्स्ट है कॉमनवेल्थ राष्ट्रमंडल, इसका मुख्यालय कहाँ पे है? लंदन में। स्थापना हुई थी इसकी 1926 में। इसकी हेड कौन है? Queen Elizabeth second. Queen Elizabeth second इसकी हेड है।
नेक्स्ट है ब्रिक्स। ब्रिक्स इसकी स्थापना हुई थी 2009 में, 2009 में ब्रिक्स। ब्रिक्स का मतलब क्या है? सबके ये कंट्री के नाम के पहले पहले अक्षर लिए गए हैं। बी से है ब्राज़ील, आर से है रशिया रूस, आई इंडिया, सी चाइना चीन, एस से साउथ अफ्रीका। इसका मुख्यालय मैंने नहीं लिखा है क्योंकि इसके ये इनके सबके राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री, जिसमें भी प्रधानमंत्री होते हैं, जिसमें राष्ट्रपति होते हैं, उन वो सब करते हैं। इसका संचालन कहीं भी हो सकता है, किसी भी कंट्री में, कहीं भी पर भी। तो इसके मुख्यालय नहीं पूछा जाएगा आपसे। एक ब्रिक्स बैंक बन रही है, उसका ज़रूर वो मुख्यालय है संघाई चाइना में, ये याद रखिए आप। नेक्स्ट है विश्व पर्यटन संगठन। विश्व पर्यटन संगठन, इसका हेडक्वार्टर है मैड्रिड स्पेन। Madrid Spain. इसकी स्थापना हुई थी 1975 में, 1975 में। इसके हेड, इसके प्रमुख कौन है? जुरैब पोलोलिकाशिविली। बड़े अजीब नाम है, दिक्कत होती है बोलने में भी। जुरैब पोलोलिकाशविली, देख लीजिएगा आप अपने हिसाब से। नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, इसका मुख्यालय है वाशिंगटन डीसी, यूएस में, यूएस में संयुक्त राष्ट्र अमेरिका में। स्थापना हुई थी 1945 में। और इसके प्रमुख ये दो लोग नहीं हैं, ये एक ही लोग हैं, वो नाम उधर मैंने लिखा नहीं। कौन है ये प्रमुख? Kristalina Georgieva, Kristalina Georgieva. Next World Bank, विश्व बैंक, विश्व बैंक, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? वाशिंगटन डीसी, यूएस में। स्थापना कब हुई थी? 1944 में। इसके हेड या प्रेसिडेंट कौन है? David Malpass, David Malpass. Next UNESCO, UNESCO, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? पेरिस, फ्रांस में। स्थापना कब हुई थी? 1945 में। इसके हेड कौन है? Audrey Azoulay, Audrey Azoulay. Next अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? हेग, नीदरलैंड।
हेग, नीदरलैंड में इसका मुख्यालय है। स्थापना कब हुई थी? 1946 में। 1946 में इसकी स्थापना हुई थी। इसका प्रेसिडेंट करंट में कौन है? जॉन डोनो-, डोनेग्यू। आप उसको कुछ भी पढ़ें, प्रोनाउंसिएशन आपका अलग हो सकता है। जॉन डोनेग्यू। नेक्स्ट, यूरोपीय संघ। यूरोपीय संघ, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? ब्रुसेल्स, बेल्जियम में। इसकी स्थापना हुई थी 1993 में। प्रेसिडेंट ऑफ कमीशन कौन है इसका? आयोग का अध्यक्ष। इसमें बहुत सारे अध्यक्ष होते हैं, तो आयोग का अध्यक्ष आपको ध्यान रखना है। आयोग का, इस यूरोपीय संघ के आयोग का अध्यक्ष कौन है? Ursula von der Leyen. Ursula von der Leyen. Next, एशियाई बैंक। एशियाई बैंक, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? मनीला, फिलीपींस में। स्थापना कब हुई थी? 1966 में। इसका प्रेसिडेंट कौन है एशियाई बैंक का, एशियाई विकास बैंक का? ये दो नाम नहीं है, एक नाम है, मैं बताता चलूँगा। मसात, मसात्सुगु असाकावा। मसात्सुगु असाकावा इसका प्रेसिडेंट है। नेक्स्ट, यूनिसेफ। यूनिसेफ, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? न्यूयॉर्क, यूएस में। स्थापना हुई थी इसकी 1946 में, 1946। इसके हेड प्रमुख हेनरिता एच फोर या हेनरिता एच फोर ए, जो भी आप पढ़ें। नेक्स्ट, दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संघ। दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संघ, इसका मुख्यालय कहाँ है? काठमांडू, नेपाल। स्थापना हुई थी 1985, 1985 में। हेड, इसका प्रमुख कौन है? इसाला रुवान वीराकून। इसाला रुवान वीराकून। नेक्स्ट, आर्थिक सहयोग व विकास संगठन। आर्थिक सहयोग व विकास संगठन, इसका मुख्यालय कहाँ है? पेरिस, फ्रांस में। स्थापना हुई थी 1961 में। इसका हेड कौन है? Jose Angel Gurria. Jose Angel Gurria.
तो ये बहुत इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट जो भी हेडक्वार्टर्स थे वो मैंने लिए हैं आज। आगे किसी और टॉपिक पे भी वीडियो आएगी। अगर आप यहाँ तक देख रहे हैं तो थैंक यू, आपको पसंद आया होगा, क्योंकि मैंने ये कोशिश की है इसमें कि हेडक्वार्टर भी लूँ और इसकी स्थापना कब हुई थी वो भी लूँ और इसके हेड कौन हैं वो भी लूँ। ये टॉपिक मैंने कवर करने की कोशिश की है आज। तो आप भी नोट्स बना के अपना पढ़िए, क्योंकि मैंने देखा है आप नोट्स बनाएंगे, आप एक बार पढ़ेंगे उसको, फिर नोट्स बनाएं दूसरी बार में, और थर्ड टाइम में आप उसको रिवाइज़ करेंगे, आपको कंप्लीट याद हो जाएगा आपको। और ये नहीं है कि एक ही साथ में, मतलब तीन काम अलग अलग, एक दिन आपने पढ़ा, दूसरे दिन आपने उसको लिखा है, नोट्स बनाया, तीसरे दिन रिवाइज़ कर लिया, या जैसे भी आपको कंफर्ट होता हो आप वैसे करें। कुल मिला के आपको पढ़ना है, याद करना है। तो वीडियो अच्छी लगी हो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। काफ़ी अभी और भी मैंने मेरे चैनल पे वीडियो पढ़ी हैं, आप देखिए, अगर आपको अच्छा लगा हो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, सपोर्ट कीजिए एंड अपना ध्यान रखिए। बाय।